आप लोगों के धेड़ सारे कमेंट साते हैं कि अब डिनर में क्या बनाती हैं तो आज मैं आप लोगों के साथ अपनी डिनर रूटीन टाइम सेर करने वाली हूँ सारी चीजे कैसे होती हैं मैं कैसे मैंनेज करती हूँ और आज संडे हैं मतलब ये कल का व्लॉग है जनरली वीकडेस में और वीकेंड में ऐसा नहीं होता है टाइम के अकार्डिंग और काम के अकार्डिंग रूटीन चेंज होती रहती है ये वीकेंड है तो अभी बज़रे हैं सामके साथ मैं आ गई हूँ किचन में और बहुत ही अच्छा मौसम हो रहा था चुकि मैं कल ही मस्रूम लेकर के आई थी और मस्रूम क्या होता है ना कि अगर आप एक दो दिन छोड़ दोना तो धीरे-धीरे खराब होने लगते हैं काले पढ़ने लगते हैं और मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था घर में साफ सफाई हो रही थी पेंटिंग वेंटिंग लगा हुआ था तो मैं बना नहीं पा रही थी इनफेक्ट मस्रूम बनाना तो बड़ी बात है मैं प्रॉपर खाना पीना भी नहीं बना पा रही थी तो मुझे लगा अभी मैं मस्रूम बनाती हूँ क्योंगी आज नहीं बनाई तो खराब हो जाएगा, आप लोगों के घर में साफ सफाई हो गई, मुझे जरूर से कमेंट करके बताईएगा, और जैनल लोग मुझे से पूछते हैं, क्या अब डिनर में क्या बनाती हैं, तो मैं बताना चाहती हूँ ना, कि डिनर में जैनली ज सबजी ही बनाना पसंद करती हूँ, डिनर में लाइट ही खाना ज्यादा अच्छा लगता है, बट कभी-कभी अच्छा भी खाने का मन करता है, जोकि दो दिन हो गये थे, हम लोग बहुत रूखा सुखा खा रहे थे, कुछ बनानी पारी थी प्रॉपर, तो मुझे लगा भी एक अच्छी सी सबजी बनाई जाए, तो अभी मैं बना रही हूँ मस्रूम टिका, जोकि बहुत ज़ादा टेश्टी बनती है, और इधर आसिस अव्यू के साथ खेल रहे हैं, इसी तरह से टाइम निकलता है, वीकेंड का, जब मैं वीडियोज बनाती हूँ, कुकिंग करती हूँ, तो आसिसी अव्यू को रखते हैं, या फिर अव्यू स्कूल चला जाता है, मौनिंग टाइम पे, ऐसे वीडियोज बनती हैं मेरी, और सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो चमच दही ले लिया है, उसमें मैं हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, भुनेवे जीरे का पाउडर, और हिंग डाला है मैंने, साथी चाट मसाला, कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर, और सरसो का तेल एड़ करेंगे, एक से डेड़ चमच साथी निम्बू का रसे अड़ करेंगे इसमें, और उसके बाद जो अधरक, लसून और मिर्च मैंने यहाँ पर कूट के रखी थी ना, वो मैं इसमें अड़ कर दूँगी, साथी साथ अब हम क्या करेंगे ना, इसमें बेशन अड़ करेंगे, इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग आती है, तो एक से डेड़ चमच मैं यहाँ पर बेशन अड़ करूँगी, और यह सबजी आप एक बड़ जरूर से ट्राइ किजिएगा, बहुत ज़्यादा टेश्टी लगती है खाने में, मैंने सोचा था कि मैं लंच में बनाऊंगी, बट मैं बना नहीं पाई, और यहाँ पर सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इधर आसीस आटा गूत रहे हैं, और जो मश्रूम मैंना उसे भी मैंने अच्छे से धो लिया था, इस टार्टी में ही मैंने मश्रूम को अच्छे से पानी में डाल करके छोड़ दिया था, तो यह अच्छे से भीग गई, तो इसे धोना बहुत ही आसान हो गया, तीन से चार बार मैंने इसे धो लिया, मश्रूम एक्तम क्लीन है, बहुत लोग क्या करते हैं, उपर की स्किन हटा देते हैं, अगर खराब हो तो आप हटा सकते हैं, अदर्वाइस क्लीन हो तो फिर इसे हटाने की ज़रत नहीं पड़ती है, मश्रूम को मैंने यहाँ पर जो दही वाला मिक्सर था ना, उसे मैंने अच्छे से मेरिनेट करके रख दिया है, अभी हम लोग दोनों ही काफी जादा थके हुए हैं, क्योंकि घर में अगर काम होता है, दिवाली की साफ सफाई, अपने में ही एक बहुत जादा बड़ा वाला काम होता है, बहुत जादा मतलब कितना भी अब करो कम ही पढ़ता है बहुत जादा ही रहता है वैसे मैं डेली वे में भी क्लीन करती रहती हूँ बट फिर भी दिवाली की जो सफाई होती है डीप क्लीनिक वो तो बहुत जादा ही रहती है बिल्कुल बनाने का मन नहीं था हम लोग दो दिन से जैसे तैसे खा रहते हैं बट फिर मैंने सोचा यार आज नहीं बनाई तो फिर ये खराब हो जाएंगे और वैसे मस्रूम मुझे बहुत जादा पसंद है तो मैं लेकर कैया थी तब से मैं सोच रही थी कि मैं इसे खब बनाऊ तो मैंने इदर कढ़ाई चड़ाई है उसमें मैंने डाला तेल साथी साथ एक चमचे करीब बटर एड़ किया है चार से पांच काली मिर्च एड़ करेंगे दो लॉंग और एक छोटे साइज का डाल चिन्नी टुकड़ा और साथी तेजपत्ता और जीरा एड़ किया है मैंने उसके पांच मैंने यहाँ पर दो प्याज लिए चोटे साइज के बहुत बड़े नहीं थे बारिक मैंने यहाँ पर इसे चौप कर लिया है और प्याज को क्या करेंगे ना कि सुनेरा होने तक भूनेंगे दो टमाटर लिये हैं और मैं यहाँ पर इसे बारिक बारिक चौप कर रही हूँ आप चाहे ना तो जो टमाटर है ना उसे आप अच्छे से ग्राइन भी कर सकते हैं बट यहाँ पर उसके जुरत नहीं पढ़ती है साथी अब इसमें एड़ करूँगी और साथी साथ नमक अड़ करेंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे जब तक कि जो टमाटर प्याज अच्छे से एक दम सॉफ्ट मतलब गल ना जाए तब तक दूसरे साइड मैं इधर पैन चड़ाई है और एक चमचे करीब मैंने इसमें तेल डाला था और जो मस्रूम थे ना वो हम इसमें अड़ कर देंगे और यहाँ पर अच्छे से मस्रूम को भूनेंगे यह सबजी आप एक बार ट्राई किजेगा ना तो आपको रेश्टरंट से भी ज़्यादा टेश्टी लगेगी इतनी मतलब गजब की टेश्टी होती है साथ ही थोड़ा सा नमक एड़ किया है क्योंकि मैंने इसमें पहले एड़ नहीं किया था क्योंकि पहले एड़ करने से पानी रिलीज हो जाता है इसी वज़े से अब बाद में एड़ कीजेगा तो मसूम वैसे ही मसूम बहुत जादा पानी छोड़ता है लेकिन इस तरह से ट्राइ कीज़ेगा तो बहुत ही अच्छे बनेंगे अब मैंने इधर लिया मिक्सर का जार अब मैं इसमें डाल रही हूँ 5-6 काजू और क्या करेंगे ना कि काजू को ऐसे ही सूखा ही ग्राइंड कर लेंगे 5-6 नहीं थे 6-7 थे 7-8 भी हो सकते हैं और जब यह अच्छे से ग्राइंड हो जाए ना सूखा ही तो उसमें मैंने एड़ किया एक चमश दूद की मलाई आप चाहें तो दही भी आड़ कर सकते हैं नहीं हो तो इसकिप भी कर सकते हैं पानी आड़ किया थोड़ा सा और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे स्टार्टिंग में जो आप काजू मतलब ग्राइंड करें ना ऐसे ड्राइ ग्राइंड करें नहीं तो अग पानी आड़ कर देंगे ना तो अच्छे से उपिस्ती नहीं है यहाँ पर जो मस्रूम अच्छे से भुन गई है तो हम क्या करेंगे कि इसे प्याज वाले मतलब ग्रेवी में आड़ कर देंगे और देखें यहाँ पर जो सबजी कितनी ज़्यादा टैम्टिंग लग रही है तीन से चार मिर तक के लिए से ऐसे ही छोड़ देंगे और उबलने के लिए और लाश में मैंने इसमें एड़ के कसूरी में थी अगर आपके पास फ्रेस हरा धनिया हो तो जरूर से एड़ किजेगा मेरे पास नहीं था तो मैंने एड़ नहीं किया और ये सबजी देखे कितनी जादा लजीज लग रही है मुझे ऐसा लगा इसमें मश्रूम की कमी हो गई है ग्रेवी जादा हो गया है बट ऐसा नहीं था जब खाने लगे तो अच्छा हो गया था आप चाहें तो इसमें तोड़े से और मश्रूम एड़ कर सकते हैं इतने स पूछते हैं कि आपकी रोटियां तवे पे कैसी फूलती है तो आप स्टार्टिंग में क्या करें कि तवे में थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क दे उससे क्या होगा ना जो रोटियां है वो चिपकेंगी नहीं तवे में आप फ्लेम को मीडियम ही रखें एक्दम गर्म न जाती है और जब भी आप आटा गूत है ना तो उसे पांच से साथ मेंट तक के लिए जरूर से रेश्ट में रखें उससे रोटियां और भी अच्छी सॉफ्ट बन करके तयार होती है और इदर अव्यू सारी की सारी रोटियां लेकर के भाग रहा है मतल़ चार पांच जातर घर में जाग कर फैला देता है अव्यू का दिनर होगया है और इसी तरह की ग्रेवी वाली सब्स काता है इस तरह की कि Raate पलकुल पसंद नहीं करता है का और बिंड़ी के लिए राइ सब्छी बनाती हूं घ्रेंस काना स्ब्तियां और जो बाकिवी रोटियां मैं उस पिसल सबजी होना तो रोटियां जादा ही खाई जाती है इसी वज़ा से कैसी लगी आज की वीडियो मुझे जरूर से कमेंट करके बताईएगा आप लोगों के धेड़ सारे प्यारे प्यारे कमेंट साथ हैं पढ़कर के बहुत जादा खुसी होती है और वीडियो पसंद है तो प्लीज इसे लाइक कीजेगा मेरे मोटिवेशन के लिए मैं मिलती हूँ नेक्ट व्लाग में तब तक के लिए बाबाई टेक केर हैपी दिपावली साफ सफाई